Hey everyone, मैं हूँ Jyoti Justanothergirl. Thank you so much for stopping by. और फाइनली आज मैं बैठी हूँ लगभग 10 दिन के बाद video शूट करने के लिए। मैंने मेरे कम्युनिटी पे अपडेट किया था कि मेरा मतलब, अ, मोलर टूथ का एक्सट्रैक्शन हुआ है और वो टूथ ना बहुत ज़्यादा टेढ़ा मेढ़ा था और थोड़ा डीप था, उसकी वजह से छोटी सी सर्जरी काइंड ऑफ हुई थी, तो 3-4 सूचर्स आए थे जिसकी वजह से मैं लगभग 10 दिन तक वीडियोस नहीं शूट कर पा रही थी, क्योंकि यार सूचर्स आए थे तो रिकवरी में टाइम लगता है। इवन अभी भी मुझे बोलने में थोड़ा थोड़ा पेन हो रहा है, अभी भी सूचर्स रिमूव नहीं हुए हैं, बट काम है, इतने ज़्यादा दिन तक नहीं छोड़ सकती हूँ, ज़्यादा दिन तक मुझसे नहीं बैठा गया। तो आज फाइनली मैं video शूट कर रही हूँ एंड आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ The Derma Co के हाइलुरोनिक एसिड sunscreen stick का review. इसे मैं लगभग 2 हफ्ते से रीएप्लीकेशन के लिए यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि sunscreen लगाना जितना ज़रूरी है ना, उतना ही ज़रूरी है sunscreen को रीअप्लाई करना एवरी 2-3 आवर्स पे, स्पेशली अगर आप कॉन्स्टेंटली सन एक्सपोजर में हो या फिर आप घर में ऐसी जगह पे ज़्यादा टाइम स्पेंड करो जहाँ से डायरेक्ट सनलाइट आ रही है। अगर आपके किचन में बड़ी सी विंडो है वहाँ से डायरेक्ट सनलाइट आ रही है, आप ज़्यादातर टाइम आपके किचन में स्पेंड कर रहे हो, तो भी रीएप्लीकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप वर्क फ्रॉम होम करें और आप ऐसे विंडो के पास बैठे हो जहाँ से डायरेक्ट सनलाइट आपके ऊपर पड़ रही है ना, तो भी रीएप्लीकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जो अपने वो मतलब ट्यूब वाले जो या ट्यूब में जो sunscreen आती है वो बार बार, अ, स्पेशली अगर आप बाहर हो तो रीअप्लाई करना बहुत मुश्किल हो जाता है because of the texture and consistency. ऐसे टाइम पे काम आते हैं sunscreen स्टिक्स। मार्केट में बहुत सारे sunscreen स्टिक्स हैं, but this is my first time using a sunscreen stick and finally मैं आज आप सबके साथ मेरा review शेयर करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से review स्टार्ट करते हैं। ये video अच्छा लगेगा तो video को लाइक जरूर करेगा और उनके साथ भी शेयर करेगा जिनके लिए ये video यूजफुल हो सकता है। और देखते हैं कि is it worth the hype और नॉट। फटाफट से मैं आपको इसकी पैकेजिंग दिखा दूं। sunscreen स्टिक आती है इस तरीके के आउटर बॉक्स में जहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन दी है, और एक्चुअल जो sunscreen है अपनी वो आती है इस तरीके की पैकेजिंग में। आप इसको कैप को ओपन करोगे तो यहाँ पे भी एक छोटी सी ये, अ, कैप है, इसको हटाओगे एंड sunscreen बाहर निकालने के लिए you just have to rotate this white white जो चीज़ है ना, इसको आप रोटेट करोगे तो आपका sunscreen इस तरीके से बाहर आ जाएगा। एंड यूज़ करने के बाद आप वापस से रोटेट करके sunscreen को अपने अंदर रख कर दो एंड देन कैप वगैरह लगा के सेफली रख लो। तो इस sunscreen में है S P F 60 with P A 4 times plus protection. ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम sunscreen है, मतलब ये U V A and U V B दोनों रेस से प्रोटेक्शन देगी। और एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम sunscreen यूज करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हमेशा ऐसी ही sunscreen यूज करें जो कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम हो। इस sunscreen में हाइलुरोनिक एसिड है एंड वी ऑल नो कि हाइलुरोनिक एसिड स्किन को हाइड्रेट बहुत अच्छे से करता है, स्किन को एक प्लम्प एंड ड्यूई लुक देता है।
उसके अलावा इसमें सेरेमाइड्स का यूज करा गया है एंड सेरेमाइड्स ना मेरे फेवरेट स्किन केयर इंग्रेडिएंट्स में आते हैं because they are so nourishing, so soothing, साथ साथ में स्किन इलास्टिसिटी को भी बढ़ाते हैं। तो चलिए फटाफट से आप देख लीजिए इसका एप्लीकेशन, इसको कैसे अप्लाई करना है, ये कैसा सेटल होती है स्किन में, सब कुछ। तो इसको अप्लाई करना बहुत ही सिंपल है और जो इसका शेप है ना ओवल शेप, इसकी वजह से आईज के नीचे, नोज के कॉर्नर्स में भी sunscreen आराम से लग जाती है। ऐसा नहीं है कि फेस का कोई भी हिस्सा छूट जाए। तो बस आपको आपके स्किन पे अच्छे से इसको ग्लाइड कर लेना है और बिल्कुल प्रेशर वगैरह नहीं लगाना पड़ता, आराम से बिल्कुल बटरी सॉफ्ट है, बहुत ही आराम से स्किन पे ग्लाइड हो जाती है। और अप्लाई करने के बाद ये मेरी स्किन पे एक कंफर्टेबल मैट फिनिश में सेटल होती है और एक बहुत ही स्मूथ, मतलब स्किन बहुत ज़्यादा स्मूथ लगती है। तो कंफर्टेबल मैट फिनिश में सेटल होती है, बहुत ज़्यादा स्मूथ लगती है। साथ ही साथ में काफ़ी ज़्यादा लाइट होता है। आप देख रहे होंगे कि मैंने कितने अच्छे से मेरे फेस पे इसको अप्लाई किया, फिर भी मेरी स्किन मुझे बिल्कुल भी ग्रीसी या ऑयली चिपचिपी कहीं से भी नहीं लग रही। इवन इसको अप्लाई करने के दो तीन घंटे बाद भी मेरी स्किन ऐसी नहीं लगेगी कि sunscreen मेरी स्किन से बाहर निकल रहा है। तो ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, नॉन ग्रीसी टेक्सचर है इसका। और आप बिल्कुल साफ साफ देख सकते हो कि ये कोई वाइट कास्ट नहीं छोड़ती है। तो कोई भी स्किन टोन है आपकी, आप आराम से बिना टेंशन के इसको लगा सकते हो क्योंकि ये बिल्कुल भी वाइट कास्ट नहीं देती है। ऑल्सो मैंने इसको मेकअप के ऊपर भी अप्लाई करके टेस्ट किया और ये आराम से मेकअप पे ग्लाइड हो जाती है, बिल्कुल भी पिल नहीं करते। अगर आपने मेकअप लगाया है और आपको sunscreen रीअप्लाई करनी है तो भी आप ये स्टिक यूज कर सकते हो। तो बता दूं आप इस स्टिक को कहाँ से खरीद सकते हो, तो आप इसे Nykaa से परचेज कर सकते हो। इसका परचेज लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। इसकी प्राइस मैं आपको बताऊं तो ये नाइन नाइनटी नाइन रुपीज की आती है, जिसमें ट्वेंटी ग्राम्स ऑफ प्रोडक्ट मिल जाता है। बट ये एक स्टिक ना अगर आप इसको रोज भी यूज कर रहे हो तो भी ये लंबा चलेगी। तो sunscreen ऐसी लाइक मुझे लगता है कि sunscreen एक इन्वेस्टमेंट है स्किन के लिए, चाहे आप ये sunscreen लो या कोई भी sunscreen लो, sunscreen एक इन्वेस्टमेंट है क्योंकि इन द लॉन्ग रन ये आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करेगी, साइंस ऑफ एजिंग को डिले करने में हेल्प करती है। तो sunscreen जो भी लाइक आपको सूट करती है जरूर उसमें इन्वेस्ट करिए। तो ये तो हो गई रीएप्लीकेशन की बात, लेकिन मुझे कमेंट्स आते हैं, आ रहे हैं एंड आएंगे कि डेली यूज में ऐसे कौन सी sunscreen यूज करें। तो जो sunscreen मैं हमेशा हमेशा रिकमेंड करती हूँ वो The Derma Co की ही है। ये हाइलुरोनिक एसिड sunscreen जेल, कोई भी आपकी स्किन टाइप हो आप आराम से sunscreen को यूज कर सकते हो। मतलब अगर आपको आपके हिसाब की sunscreen नहीं मिल रही तो एक बार ये sunscreen ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। मेरी skin oily, sensitive and acne prone है और ये मुझे बहुत अच्छे सूट करती है। अगर आपकी स्किन नॉर्मल भी है, कॉम्बिनेशन भी है, ड्राई भी है ना, तो भी ये summer में तो आपके लिए बहुत ही अच्छा काम करेगी।
एक, ये कोई भी वाइट कास्ट स्किन पे नहीं छोड़ती है। दूसरा, जेल बेस्ड कंसिस्टेंसी है स्किन में, it get blends like water, बहुत ही ईजिली आराम से स्किन में ब्लेंड हो जाती है। बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, लंबे टाइम तक आपके स्किन को फ्रेश रखेगी, बिल्कुल भी नॉन ग्रीसी और मतलब चिपचिपी फीलिंग आपके स्किन स्किन पे नहीं आएगी, स्किन ऑयली नहीं होगी इसको लगाने से, या कोई कोई sunscreen होती है लगा लो तो एकदम पसीने आने लगते हैं, वैसा भी नहीं होगा। उसके अलावा इसमें फ्रेग्रेंस नहीं है तो ये फ्रेग्रेंस फ्री भी है, जिनकी स्किन फ्रेग्रेंस इरिटेट होती है उनके लिए भी काफ़ी अच्छी है। इसमें वन परसेंट ऑफ हाइलुरोनिक एसिड है, जैसा मैंने बताया कि हाइलुरोनिक एसिड स्किन को हाइड्रेट करता है, प्लम बनाता है। उसके अलावा इसमें विटामिन ई है जो कि सन डैमेज से प्रोटेक्ट करने में हेल्प करता है। और इसमें टाइटेनियम डाइऑक्साइड जो कि एक फिजिकल सन फिल्टर है, इसका भी यूज कर गया है जो कि यूवी रेस को ब्लॉक करने का काम करता है। Titanium dioxide is a physical filter, but ये sunscreen एक हाइब्रिड sunscreen, इसमें केमिकल एंड फिजिकल दोनों फिल्टर्स का यूज करा गया है। और बता दूं आपको कि ये sunscreen को कंज्यूमर्स ने 4.9 रेट किया out of five। This sunscreen is so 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 good. मैंने इसकी बॉटल्स एंड बॉटल्स खत्म कर दी और अब तो ये 80 ग्राम्स के ट्यूब में आने लगी है, तो मतलब एक ट्यूब लंबे टाइम तक आराम से चल जाएगी। इसे आप कहाँ से परचेज कर सकते हो, तो इसे आप the Derma Co की वेबसाइट से, Amazon, Nykaa, Flipkart से परचेज कर सकते हो। The Derma Co की वेबसाइट पे आप मेरा कूपन कोड भी यूज कर सकते हो जिससे आपको ट्वेंटी परसेंट का ऑफ भी मिल जाएगा। सारी की सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने मेंशन कर दी है। सो या ये था मेरा review the Derma Co के sunscreen स्टिक के लिए। I feel कि summer में तो हर स्किन टाइप वाले इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई भी है ना तो आप आराम से इसको यूज कर सकते हो। जैसा मैंने कहा कि एक कंफर्टेबल मैट फिनिश में सेटल होता है, बट ऐसा नहीं है कि स्किन अगर ड्राई है तो उन ड्राई पैचेस पे क्लिंग करेगा, उन ड्राई पैचेस को उभारेगा। तो summer में एटलीस्ट कोई भी स्किन टाइप वाले हो इसको आराम से यूज कर सकते हैं। और ये बहुत ही ज्यादा मतलब ट्रेवल फ्रेंडली है, कन्वीनियंट है बेसिकली रीएप्लीकेशन के लिए। तो अगर आप बाहर जा रहे हो, स्पेशली अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हो ना, आप दिन भर धूप में रहते हो और रीएप्लीकेशन के लिए आप sunscreen देख रहे हो, तो डेफिनेटली ये स्टिक ट्राई करिएगा। ये बहुत अमेजिंग sunscreen स्टिक है, मुझे बहुत अच्छी लगी। मेरी तरफ से इसको मैं बिग थम्स अप दूंगी। सो या ये था आज का video. अगर आपने इन दोनों में से, दोनों sunscreen में से कोई भी sunscreen यूज करिए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी। ऑल्सो आपकी फेवरेट sunscreen भी कमेंट करके बताइएगा। अगर मैंने ट्राई नहीं करी होगी तो मैं उसे कोशिश करूंगी कि ट्राई करूं। और आज के video के लिए बस इतना ही। अब हम मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए stay tuned, take care and cheerio.